Hello students, welcome to the official YouTube channel of Origin. स्वागत है आप सभी का आज के इस स्पेशल क्लास में। और आज हम डिस्कस करेंगे फिफ्थ मई 2024 को जो हमारा नीट का एग्जाम होने वाला है। कमिंग 5 मई को जो NEET 2024 की परीक्षा होने वाली है। आज हम कुछ कुछ महत्वपूर्ण चीज़ों पर, एग्जाम स्ट्रेटेजी पर हम आज बात करेंगे कि किस तरह से आपको क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, बचे हुए दिन में आपको कैसे क्वेश्चन को रिवाइज करना है। ये कुछ तकनीकी बातें हैं, कुछ टेक्निकल फैक्ट्स हैं, मैं आपके साथ शेयर करूंगा। तो आज का क्लास बहुत इंपॉर्टेंट है और जितने भी नीट एस्पिरेंट हैं जो 2024 में भी नीट के एग्जाम दे रहे हैं या इन फ्यूचर भी जो नीट के लिए प्रिपेयर होंगे, वो भी फ्रॉम वेरी बिगनिंग, बहुत शुरुआत से, एकदम शुरुआत से आपको इन चीज़ों को जानना है, उन बारीकियों को जानना है, क्योंकि कभी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में परफॉर्म करना और बोर्ड एग्जाम में परफॉर्म करना, ये दोनों बहुत अलग अलग चीजें हैं। दोनों में हमारी जो प्लानिंग होती है, हमारा आंसर रिप्रेजेंट करने का जो तरीका होता है वो डिफरेंट डिफरेंट होता है। तो सबसे पहले तो मैं आपसे ये शेयर कर दूं कि हमारा चैप्टर वाइज जो वेटेज है, कि रिवीजन के टाइम में हमको ये ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि साल भर हम पूरी पढ़ाई किए होते हैं, लेकिन चैप्टर वाइज हमको जो वेटेज है, जो रेंडमली हम एक गेस करते हैं, ये हमारा गेसिंग ऐसा नहीं है कि हम एथेंटिक आपको बता दें कि बिल्कुल इस चैप्टर से इतने मार्क्स, लेकिन प्रीवियस ईयर का जो ट्रेंड चलता है उसके अकॉर्डिंग हम बहुत कुछ गेस कर लेते हैं कि किस तरह से क्वेश्चन किस में आएगा। और अभी हमारे सृजन 2.0 बैच में जितने भी स्टूडेंट्स ने हमारे एप्लीकेशन से पढ़ाई किया, नीट के लिए जो स्टूडेंट्स तैयारी किए, हमारा जो पूरा सेशन, हमारा जो बैच चला, वो स्टूडेंट भी ये बातों को समझे कि एग्जाम उनको कैसे अटेम्प्ट करना है। चलिए तो मैं स्टार्ट करूं और सबसे पहले मैं आपको चैप्टर वाइज वेटेज पर थोड़ा सा डिस्कस कर दूं। यहां पर आप देखो, यहां पर हमने जो चैप्टर वाइज वेटेज यहां पर लिखा है वो आपको ध्यान देना है। अच्छा, एक महत्वपूर्ण बात ये कि आपको मालूम है कि नीट ने 2024 Exam के लिए, 2024 के एग्जाम के लिए एनटीए ने syllabus चेंज कर दिया है। ये आप सबको पता है कि 2024 Exam के लिए syllabus चेंज किया हुआ है। और syllabus को बहुत बारीकी से, आप सबके पास syllabus होगा, न्यू syllabus, क्योंकि नीट एनटीए ने क्या किया, अचानक मिड सेशन में ये डिक्लेयर किया कि रिवाइज्ड syllabus क्या होगा। तो बहुत से स्टूडेंट ऐसे हैं जो प्रीवियस ईयर से भी तैयारी कर रहे हैं या शुरुआत से जिन लोग तैयारी कर रहे हैं, वो स्टूडेंट क्या है, बहुत से ऐसे टॉपिक भी पढ़ लिए हैं जो syllabus से बाहर है, जो syllabus से हटा दिया गया है। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि एग्जाम के टाइम में अब उन चीजों को आपको हटाना है, रिवीजन में उसको बिल्कुल भी टाइम नहीं देना। पहले आपने पढ़ लिया था, पढ़ लिया, अलग बात है, लेकिन अभी आपको उसको पूरा हटाना है।
तो यहाँ पर देखो हमने यहाँ पर चैप्टर वाइज जैसे centre of mass, centre of mass एक ऐसा टॉपिक है जिससे हमेशा एक क्वेश्चन पूछा जा रहा है, सेंटर ऑफ मास निकालने को। देखो कुछ चीजें ऐसी, अब आप बोलोगे सर एक क्वेश्चन सेंटर ऑफ मास कितना बड़ा टॉपिक है, बहुत छोटा सा टॉपिक है। आप आरसीएम का वैल्यू निकालते हैं M one R one plus M two R two upon M one plus M two and so on, ये जो फार्मूला है सिर्फ उसी पर किसी ट्राइंगल का, किसी रेक्टेंगल का, किसी स्क्वायर का, इसके जो हमारे पास सेंटर ऑफ मास निकालने का जो फार्मूला होता है वो सेंटर ऑफ मास क्या करना है अपने को निकालना होता है। तो एक क्वेश्चन उसमें से आता है। तो मेरा आप सबको सजेशन है कि सेंटर ऑफ मास को आप हंड्रेड परसेंट कर। एक चीज मैं आपको बताऊं, Physics मालूम है आपको कि नीट के एग्जाम में Physics आपके लिए सबसे बड़ा डिफिकल्ट मैटर होता है, मुझे मालूम है। तो आपको यदि Physics में 45 क्वेश्चन में यदि आपने 20 प्लस 25 प्लस क्वेश्चन पूरे कॉन्फिडेंस के साथ में कर लिया कि ये तो मेरे बिल्कुल 100% राइट हैं, तो आप एक बहुत बेहतर पोजीशन में पहुंच जाते हैं। आपको मालूम है, आप अपना सिलेक्शन ले सकते हैं और उससे प्लस करने पर सिलेक्शन के साथ साथ आप एक अच्छे रैंक पर जा सकते हैं, अच्छे कॉलेज पर आप एडमिशन ले सकते हैं। तो Physics बहुत मैटर करता है, इसलिए चीजों को आपको ध्यान समझना है कि कहीं से आपको पता चल जाए कि यहाँ से दो क्वेश्चन पक्का आएगा, एक क्वेश्चन पक्का आएगा, तो उस टॉपिक को तो आपको लास्ट मोमेंट में जरूर करना चाहिए। तो सेंटर ऑफ मास से क्वेश्चन हमेशा पूछा जा रहा है, टू परसेंट के इसका वेटेज हो जाता है मात्र एक छोटे से टॉपिक से, इसीलिए मैंने टॉपिक उसका देखो ग्रेविटेशन, ग्रेविटेशन पूरा एक चैप्टर है, तो ग्रेविटेशन से दो क्वेश्चन कम से कम कवर होते हैं। सेंटर ऑफ मास एक टॉपिक है, इसलिए मैंने यहाँ पर चैप्टर के साथ साथ टॉपिक वाइज भी स्ट्रेटेजी बनाया है, ताकि कुछ ऐसे टॉपिक मैं मेंशन कर सकूं जिसमें जैसे मान लो कोई स्टूडेंट पूरा रोटेशनल मोशन को करने में प्रॉब्लम फेस कर रहा है कि सर इतना बड़ा चैप्टर है पूरा होगा नहीं, तो वो सेंटर ऑफ मास पर बेस्ड क्वेश्चन को बहुत अच्छे से कर ले, क्वेश्चन उसका बन जाएगा। इस तरह से मैंने उसको किया हुआ है, ठीक है। इसके बाद देखो काइनेमेटिक्स से जो मोशन, काइनेमेटिक्स से जो रिलेटिव मोशन वगैरह होता है वहां से एक क्वेश्चन पूछा जाता है। लॉज ऑफ मोशन बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यहाँ से दो क्वेश्चन लगभग पूछे जाते हैं। Mechanics of solid and fluids, देखो इतना बड़ा चैप्टर है लेकिन दो नंबर का क्वेश्चन इसमें भी बहुत से टॉपिक को हटा दिया गया है, तो आप प्रॉपर उसको चेक कर लेंगे, अपने syllabus के साथ में टेली कर लेंगे और उसके अकॉर्डिंग आप तैयार करेंगे। तो ये हमने जो चैप्टर वाइज स्ट्रेटेजी यहाँ पर बनाया है, देखो इसको आप ध्यान से समझो। देखो रोटेशनल मोशन इतना बड़ा चैप्टर है, हम एक क्वेश्चन जबकि सेंटर ऑफ मास से एक क्वेश्चन आपको बता रहे हैं। System of particles and rigid body में क्या है, अभी क्या किया है, बहुत से रिजिड बॉडी का, बहुत से रिजिड बॉडी का सेंटर ऑफ मास निकालने के फार्मूला को syllabus से हटा दिया गया। जो समांतर अक्ष प्रमेय है, लंब लंब अक्ष प्रमेय है, उनके डेरिवेशन तो हटा दिया, बट थ्योरम है तो थ्योरम के एप्लीकेशन पर बेस्ड क्वेश्चन आ सकता है, ये आप ध्यान में रखोगे, ठीक है। यूनिट्स एंड मेजरमेंट में एक क्वेश्चन आपको बता दूं, मैंने अपने सृजन 2.0 के बैच में प्रॉपर इस बात को सबको समझाया है, पढ़ाया है कि हमारे पास लगभग बीस, बीस <coughs> ऐसे डायमेंशन फार्मूला हैं जो क्या है कांस्टेंट के हैं, जैसे Maxwell Boltzmann constant, gravitational constant, resistance, श्यानता गुणांक, ये कुछ ऐसे कांस्टेंट हैं जिनके डायमेंशन फार्मूला सबसे ज्यादा बार पूछे गए हैं। तो मेरा आपको सजेशन है कि डायमेंशन फार्मूला के तो, अ, लिस्ट में आप, मैंने जो 20 का लिस्ट दिया था वो 20 के लिस्ट को आप बहुत अच्छे से तैयार कर लो, ठीक है। आगे देखो वेव्स से दो क्वेश्चन, वेव्स में दो क्वेश्चन में आप डॉपलर इफेक्ट पर बेस्ड क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है, ये देख सकते हो। वर्क एनर्जी एंड पावर पर दो question, work energy and power बहुत छोटा सा चैप्टर है और ज्यादातर क्वेश्चन पावर तो बहुत छोटा है, वर्क एनर्जी थ्योरम से ज्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। खासकर इसमें संघर्ष, कोलिजन का जो टॉपिक है, कोलिजन के टॉपिक से प्रायः क्वेश्चन पूछा जाता है संघर्ष से, ठीक है। तो वो क्वेश्चन आपको अच्छे से कर लेना है। प्रॉपर्टीज ऑफ बल्क मैटर ये है, काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस बहुत छोटा सा चैप्टर है, ये आप देख लोगे, है ना। इसके बाद देखो थर्मोडायनेमिक्स में आपको बता दूं, एक तो थर्मल प्रॉपर्टीज ऑफ मैटर से एक क्वेश्चन, थर्मोडायनेमिक्स बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। थर्मोडायनेमिक्स में आपको ग्राफ बेस्ड क्वेश्चन, यहां पर मैं मेंशन कर देता हूं, ग्राफ पर जो बेस्ड क्वेश्चन है ये ग्राफ बेस्ड क्वेश्चन आपको पूछा ही जाता है। थर्मोडायनेमिक्स में हमेशा रिकॉर्ड है कि एक आपको ग्राफ दे देगा, वीटी ग्राफ दे देगा या वी आई पी ग्राफ दे देगा, और वहां पर क्या है ग्राफ के अकॉर्डिंग आपको थर्मोडायनेमिक्स के जो रूल्स हैं, जीरो लॉ है, फर्स्ट लॉ है, खासकर फर्स्ट लॉ पर जो बेस्ड क्वेश्चन है बहुत इंपॉर्टेंट है, तो थर्मोडायनेमिक्स कर लो, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट, देखो यहाँ पर मैं इलेवन ट्वेल्थ के हिसाब से स्ट्रेटेजी नहीं बनाया हूँ, रैंडम बनाया हूँ, कहीं पर इलेवन का टॉपिक आ जा रहा है, कहीं पर ट्वेल्थ का टॉपिक आ जा रहा है, तो क्लास वाइज मैंने नहीं बनाया है, ठीक है। Magnetic effect of current, magnetic effect of current and magnetism, तीन क्वेश्चन का वेटेज इसमें है, और इसमें आपको क्या करना है, इसमें जो बायो-सेवर्ट का रूल है, तो बायो-सेवर्ट के रूल का केवल एक एप्लीकेशन है, बाकी एम्पियर का परिपथी नियम से साइक्लोट्रॉन वगैरह सब सिलेबस से हटा दिया है। तो आपको क्या करना है, इसीलिए बोल रहा हूं कि सिलेबस को एक बार आपको टेली करके रिवाइज करना है। बिल्कुल आप अपने पास में सिलेबस को रिवीजन करते समय एक बार सिलेबस को जरूर देखो, क्योंकि मैं जानता हूं 24 के सेशन में बहुत से स्टूडेंट ने शुरुआत में आउट ऑफ सिलेबस पढ़ लिया है, तो सब आउट ऑफ सिलेबस को आपको वहां से हटाना है, ठीक है। तो ये हो जाएगा। इसके बाद देखो इलेक्ट्रिक चार्जेस एंड फील्ड से एक क्वेश्चन, इसके बाद फिर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स से एक question, electrostatic potential and capacitance से, कैपेसिटेंस से आपको जो क्वेश्चन पूछा जाएगा वह कैपेसिटर पर ही बेस्ड क्वेश्चन पूछा जाता है। कैपेसिटर के combination, circuit, series combination, parallel combination के सर्किट पूछे जाते हैं। ये चीज अभी मैं और वेटेज के बाद डिस्कस करूंगा कि कैसे क्वेश्चन आपको रिवाइज करना है या कैसे क्वेश्चन पर ज्यादा ध्यान देना है। इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, ठीक है, उसी का पार्ट है। अल्टरनेटिंग करंट पर एक क्वेश्चन, अल्टरनेटिंग करंट में अभी बहुत से सर्किट को हटा दिया है, सिंगल सर्किट, डबल सर्किट हटा दिया है, तो आपको जितने सर्किट सिलेबस पर है उसी पर आपको करना है, ठीक है।
अब आगे आप देखो, यहां पर सबसे इंपॉर्टेंट है करंट इलेक्ट्रिसिटी का जो क्वेश्चन है, आप किरचॉफ्स लॉ पर बेस्ड क्वेश्चन कभी नहीं छोड़ना। किरचॉफ्स लॉ पर बेस्ड क्वेश्चन 101% आएगा ही। कोई छोटा मोटा सर्किट आएगा, कहीं पर करंट का वैल्यू फाइंड करने बोलेगा, तो किरचॉफ्स लॉ पर बेस्ड क्वेश्चन आपको करना है। बाकी ओम्स लॉ पर प्रतिरोध पर बेस्ड क्वेश्चन, प्रतिरोध को प्रभावित करने वाले की लंबाई को इतना गुना कर दिए, इतना परसेंट बढ़ा दिए, इस तरह के क्वेश्चन आपको ज्यादा देखना है। मैं रेंडमली डिस्कस कर रहा हूं कि कैसे टॉपिक को आपको रिवीजन टाइम में एक बार देखना है। ओके, ये करना है। इसके बाद इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन बहुत छोटा स्टेप, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन से छोटे मोटे जो इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स फाइंड करने के लिए ये जो फार्मूला है ना, E equal to D phi by D T, कई बार इससे क्वेश्चन आ गया। मतलब फ्लक्सों की संख्या के आधार पर विद्युत वाहक बल निकालने वाला छोटा सा न्यूमेरिकल होता है ये हमेशा इसमें। हाँ, एक चीज आप ध्यान रखना, जितने भी न्यूमेरिकल या तो इंटीग्रेट करके बन रहे हैं या डिफ्रेंशिएट करके बन रहे हैं, वो क्वेश्चन आप जरूर देखना चाहिए, क्योंकि कम लाइन में बनते हैं और ये कैलकुलस का स्किल चेक किया जाता है स्टूडेंट का कि वो कैलकुलस पर बेस्ड क्वेश्चन कर पाते हैं कि नहीं। सेमीकंडक्टर इलेक्ट्रॉनिक्स तो पूरा जान है आपका, तीन नंबर का तीन क्वेश्चन आने का इसमें चांस रहता है। और इतना छोटा कर दिया इस टॉपिक को इस साल, इतना छोटा कर दिया कि पूरा ट्रांजिस्टर हटा दिया। यदि हम सेमीकंडक्टर से ट्रांजिस्टर को हटा दें तो क्या बचेगा उसमें? बचेगा ओनली डायोड। तो डायोड से क्वेश्चन आएगा, डायोड से क्वेश्चन आएगा। और डायोड से कैसे क्वेश्चन आएगा? डायोड से जो क्वेश्चन आएगा वो आपका एक छोटा सा सर्किट दे देगा, फॉरवर्ड बायस में है कि रिवर्स बायस में है, इस तरह के क्वेश्चन। या लॉजिक गेट से जो क्वेश्चन है, जो लॉजिक गेट पर बेस्ड क्वेश्चन, उसमें दो तरह के क्वेश्चन कि एक तो आपको चार्ट दे देगा उस पर ट्रूथ टेबल, और ट्रूथ टेबल के बेस पर आपको पहचानना है कि यह कौन से गेट का ट्रूथ टेबल है, तो गेट पहचानना है, या गेट का कॉम्बिनेशन दे देगा और गेट के कॉम्बिनेशन पर बेस्ड आपको क्वेश्चन पूछेगा कि ये कंबाइंड गेट कौन सा है। ठीक है, तो आप, मेरा सजेशन है, खासकर मैं हमेशा से बोलता हूं कि जो नीट का प्रिपरेशन करने वाला स्टूडेंट है, जनरली नीट का प्रिपरेशन करने वाला स्टूडेंट में मेजर मतलब स्टूडेंट्स उसमें होते हैं जो न्यूमेरिकल से या कैलकुलेशन से डरते घबराते हैं। ये बेसिक नेचर होता है बायो स्टूडेंट्स का। तो मैं हमेशा सजेस्ट करता हूं कि आप मॉडर्न फिजिक्स को स्ट्रांग करो, क्योंकि मॉडर्न फिजिक्स का जो कॉन्सेप्ट है वह कैलकुलेशन बेस्ड तो उसमें क्वेश्चन होते नहीं। तो एक बार यदि आपको अच्छे से चैप्टर समझ में आ गया, टीचर ने अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया आपको और आप अच्छे से समझ गए, तो किसी भी क्वेश्चन का आंसर आप दे सकते हो। ज्यादातर क्वेश्चन कॉन्सेप्चुअल होते हैं। ठीक है, तो आप इसको बहुत अच्छे से करो सेमीकंडक्टर इलेक्ट्रॉनिक्स को। इसके बाद एटम एंड न्यूक्लियाई में तो कोई छोटा मोटा क्वेश्चन पूछा, एटम और न्यूक्लियाई का भी पूरा क्वेश्चन खत्म है।
न्यूक्लियाई में जो हम एवरेज लाइफ निकालते थे, मतलब औसत आयु निकालते थे या फिर हम अर्ध आयु निकालते थे, ये सब syllabus से हट गया है। syllabus तो आपको नियर अबाउट थर्टी परसेंट हट गया है ना, तो उनको माइनस करके ही पढ़ना है। और चूंकि मिड में आया तो बहुत से बच्चे क्या है पढ़ डाले हैं, और ठीक टाइम में यदि उसको माइनस ना करें तो पता चल रहा है कि एग्जाम के दो दिन पहले हम आउट ऑफ syllabus topic को रिवाइज कर रहे हैं, तो बड़ा गड़बड़ हो जाएगा। इसलिए आपकी जिम्मेदारी है उसको मिला लिए होगे आप लोग, लेकिन लास्ट मोमेंट में और चेक कर लेना, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको बता दूं, ray optics and optical instrument से फोर मार्क्स का क्वेश्चन आता है। ऑप्टिक्स बहुत आसान होता है और बहुत ज्यादा इसका एट परसेंट का वेटेज है। देखो तो रे ऑप्टिक्स से जो रिलेटेड क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन इसमें भी समतल दर्पण वगैरह को हटा दिया है, अब केवल गोली दर्पण से syllabus स्टार्ट होता है, ठीक है। एनी टाइम हम एनी टाइम अपने पास से syllabus रखे रहते हैं, एनी टाइम मैं अपने पास से syllabus रखे रहता हूँ नीट का, जो आप लोगों को मैंने अपने सृजन के बेच पर बताया भी है। तो ये syllabus आप अपने पास रखो, हार्ड कॉपी में ही रखो और एनी टाइम इसको मिलाते रहो, क्योंकि आप, मैं जानता हूं कि जब शुरू शुरू syllabus चेंज होता है तो उस ईयर के स्टूडेंट बहुत ज्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं, क्योंकि उनके दिमाग में बहुत से पुराने टॉपिक बसे हुए रहते हैं कि इसमें से इंपॉर्टेंट। अच्छा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करते समय भी आपको अलर्ट रहना है, कहीं आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं और बहुत से टॉपिक हट गए, उनको इंपॉर्टेंट समझ के आप उसको वेटेज दे रहे हैं तो गड़बड़ हो जाएगा, तो थोड़ा अलर्ट रहने का है। स्पेशली यह वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूं, एग्जाम के ठीक चार पांच दिन पहले ये वीडियो बनाने के पीछे मेरा मकसद यही है कि लास्ट मोमेंट में आपको रिवीजन कैसे करना है और कहां कहां पर आपको ध्यान देना है, किन चीजों से आपको बचना है, ये बता रहा हूं। मतलब आज का मेरा सेशन क्या पढ़ना है से ज्यादा क्या चीज को छोड़ना है पर बेस्ड है, मान के चलो आप, कि कहीं आप वहां इतने इंपॉर्टेंट टाइम में कहीं आप अपना टाइम वहां पर वेस्ट ना कर दो, इसलिए, ठीक है। तो ये हंड्रेड परसेंट वेटेज का मैंने आपको यहाँ पर बता दिया, और वेब ऑप्टिक्स से आप कर लोगे ये दो क्वेश्चन, तो 45 क्वेश्चन आपके ये हंड्रेड परसेंट वेटेज मैंने एक्सप्लेन किया और इसी हिसाब से आपको करना चाहिए। और एक और इंपॉर्टेंट बात, हालांकि किसी टीचर को ऐसा गाइड नहीं करना चाहिए, लेकिन जब भी मैं इस तरह की बात करता हूं तो अपने आप को एक स्टूडेंट की तरह इमेजिन करता हूं कि सपोज मैं इस एग्जाम में बैठने वाला हूं तो मैं क्या करता, क्योंकि देखो टीचर का जो मतलब सोच होता है और स्टूडेंट में बहुत डिफरेंस होता है, क्योंकि टीचर उस टाइम को पार कर चुका है तो वो बहुत रिलैक्स पर, लेकिन आप एग्जाम का प्रेशर अलग होता है। तो एक चीज मैं आपको बता रहा हूं, एज ए स्टूडेंट मान के चल रहा हूं कि मैं नीट के एग्जाम में बैठने वाला हूं तो मैं क्या प्लानिंग करता है आपको बता रहा हूं। लास्ट मोमेंट में आप केवल उन चीजों पर ज्यादा फोकस करो जिसको आपने साल भर बहुत अच्छे से तैयार किया है।
नहीं तो जनरली कई स्टूडेंट, ये मेरा छूटा हुआ है चलो इसको थोड़ा देख लेता हूँ, ये मेरा छूटा हुआ है ठीक से नहीं कर पाया, चलो लास्ट मोमेंट ये सब अब छोड़ दो, वो जो हो गया, अब जो हो गया वो छोड़ दो, भूल जाओ उसको। क्योंकि क्या होता है कभी कभी, ये मैंने देखा है, मेरा रियल एक्सपीरियंस है कि कभी कभी क्या होता है कि हम साल भर किसी टॉपिक को बहुत जबरदस्त तैयार किए रहते हैं और लास्ट मोमेंट में नहीं देखने के कारण हमारा पूरा प्रिपरेशन रिवीजन के अभाव में बेकार चला जाता है। तो ये जो टाइम हमारा होता है वो ज्यादा से ज्यादा जो पहले से किए हुए टॉपिक है को रिवीजन करने पर होना चाहिए, बजाय इसके कि हम यहाँ पर रिसर्च करना शुरू कर दें। कई बार हम मिसगाइड होते हैं, अरे इसमें से क्वेश्चन आता है मैं तो देख नहीं, चलो उसको भी देख लेता हूँ। ये नया करने का टाइम नहीं है, जो हो गया वो हो गया। और आप कुछ टॉपिक कम से कम आपके पास 50% तो टॉपिक ऐसा होना चाहिए जो चैलेंज करे कि जो भी पूछेगा मैं यहां से बनाऊंगा, जो भी पूछ ले इस चैप्टर से इसको मैं बनाऊंगा। आपको मालूम है बड़े बड़े एग्जाम में लोग 50-60% तैयारी करके टॉप कर देते हैं, और कई लोग रैंडम स्टडी करते हैं, मतलब ना तो किसी चैप्टर में पूरा कमांड रहता ना किसी में कुछ रहता, थोड़ा बहुत जान लिए, थोड़ा बहुत जान लिए, थोड़ा जान लिए, फाइनली कुछ नहीं बना। तो लास्ट मोमेंट में आप अपने पुराने पढ़े हुए को ज्यादा ध्यान दो। कुछ बातें मैं आपसे और करता हूं, जैसे रिवीजन कैसे करें, ये मैं आपको बता रहा हूं रिवीजन कैसे करें। तो रिवीजन करने के लिए सबसे पहले अभी अब आप लास्ट टाइम, पहले तो ये कि रिवीजन करने के लिए आपको न्यू syllabus को थोड़ा सा ध्यान दो, जो बार बार मैं जो बार बार आपको मैं यहाँ पर शुरू से डिस्कस कर रहा हूं। रिवीजन करते समय न्यू syllabus को आप ध्यान दो कि नए syllabus पर आपको आ, पूरा प्लानिंग करके कि भाई ये छोड़ देना है करना है। दूसरा चीज क्या है, आप रिवीजन कॉन्सेप्ट का ज्यादा करो, कॉन्सेप्ट रिवीजन करो, नॉट न्यूमेरिकल्स। बहुत स्टूडेंट्स क्या करते हैं लास्ट मोमेंट में न्यूमेरिकल्स बना लेते हैं। न्यूमेरिकल्स टाइम टेकन होता है, आपको मालूम है। आप एक न्यूमेरिकल लेके आधा घंटा बैठ गए तो भैया ये टाइम पांच छह दिन का बचा हुआ टाइम किसी नए न्यूमेरिकल पर पूरा रिसर्च करने का नहीं है। आप कॉन्सेप्ट को यदि प्रॉपर रिवाइज करोगे तो हो सकता है कि वह कॉन्सेप्ट आपको कई क्वेश्चंस को सॉल्व करने में मदद करेगा। आपको मालूम है कि कॉन्सेप्ट क्लियर करने से होता क्या है कि हमारे न्यू क्वेश्चंस हमारे न्यू क्वेश्चन सॉल्व हो जाते हैं। यदि हमारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो तो न्यू क्वेश्चन हम एग्जाम में सॉल्व कर देते हैं। और आपको मैं बताऊं, हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में सक्सेस का एक ही फंडा है कि उस ड्यूरेशन में आप कितने नए क्वेश्चन वहां पर सॉल्व कर सकते हो, क्योंकि आपको पूरा पता है कि आप पूरे क्वेश्चन जो पढ़ के गए हो वहीं से सीधा सीधा क्वेश्चन नहीं आना है, सीधा सीधा क्वेश्चन वहां से नहीं आना है, इसलिए आपको कॉन्सेप्ट पर ज्यादा फोकस करना चाहिए। तीसरा इंपॉर्टेंट चीज यह है, जो रिवीजन करते समय आपको नया चीज नहीं पढ़ना है, मैंने बता दिया, न्यू syllabus को कवर करना है, कॉन्सेप्ट वाले क्वेश्चन पर ज्यादा ध्यान देना है, क्योंकि न्यू क्वेश्चन उसी से सॉल्व होंगे। न्यू क्वेश्चन सॉल्व करना नहीं बोला हूं ना, कॉन्सेप्ट से ही न्यू क्वेश्चन सॉल्व होंगे, ये करना है। तीसरा काम, एक मेरा पर्सनल सजेशन है कि यदि आपने साल भर एनसीईआरटी का प्रॉब्लम्स किया है, नहीं किया है तो मत करना, नहीं किया है तो ऐसा नहीं कि सर ने सजेस्ट किया चलो आज से एनसीईआरटी का क्वेश्चन, ऐसे ऐसा तो आप लोगों ने छोड़ा नहीं होगा उसको। तो आप क्या करो, एनसीईआरटी के जितने भी प्रॉब्लम किए हो उसको जरूर रिवाइज करो, क्योंकि देखो होता क्या है, नीट के एग्जाम में एनसीईआरटी से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आप होप करते हो कि सीधा सर एनसीईआरटी से सीधा क्वेश्चन नहीं आया, सीधा क्वेश्चन नहीं आता, बट मैं आपको बताऊं उसके एक्सरसाइज में जो क्वेश्चन दिए हैं उस कॉन्सेप्ट को मैच करते हुए क्वेश्चन हमेशा आता है। आप उम्मीद करते हो कि डेटा भी चेंज ना हो, पांच एम्पियर दिया तो पांच एम्पियर, मैं ऐसी बात नहीं कर रहा हूं। एनसीईआरटी के कॉन्सेप्ट इंपॉर्टेंट है, यहां से क्वेश्चन आपको पूछा जाता है। तो ये आप रिवीजन करो, ठीक है, कॉन्सेप्ट को रिवीजन करो। और फोर्थ काम आप ये करो कि आपने जितना भी फार्मूला, आपको जितना भी फार्मूला का लिस्ट बनाया गया है या आपने शॉर्टकट ट्रिक्स वगैरह देखा है, ये शॉर्टकट ट्रिक्स और फार्मूला को आप रिवाइज करो। तो इन चीजों को आपको रिवीजन करना है और आपको थोड़ा सा स्ट्रेस फ्री रहना है, बहुत ज्यादा प्रेशर पर नहीं, क्योंकि एग्जाम के टाइम में देखो क्या होता है, हमारे पास कंटेंट इतना इकट्ठा कर लेते हैं साल भर, ये बुक ले लिया, उसका नोट्स ले लिया, वहां का नोट्स ले लिया, ये इकट्ठा करके बैठे हैं, और वो पूरा स्टडी मटेरियल हमको क्या करता है, परेशान करता है। क्या तू तो मेरे को भी नहीं जानता, मेरे को नहीं जानता, मेरे को नहीं जानता, जिस पेज को देखो मैं नहीं जानता। इसीलिए मैं स्टार्टिंग से आपको, अब मैं क्या नहीं जानता ये इंपॉर्टेंट नहीं है, मैं क्या जानता था साल भर, क्या मैं पढ़ा वो इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ कोई गेस नहीं कर सकता कि क्या आना है क्या नहीं आना है। इसलिए अपने लास्ट के चार पांच दिन को इन स्टडी मटेरियल्स पर उलझा के नहीं रखना है, सुलझा के रखना है। नहीं तो कंटेंट्स हमारे पास इतना होता है कि जिंदगी भर पढ़ते रहो तो भी लगता है कि ये वाला बच ही गया, और वो बच गए वाले को बार बार सोचते सोचते लगता है कि मैं बिल्कुल भी नहीं पढ़ पाया हूं, बिल्कुल भी नहीं पढ़ पाया। तो उस चिंता में, उस सोच में आपको परेशान नहीं होना है, ठीक है। चलिए, और एक इंपॉर्टेंट बात आपसे मैं शेयर करूं, एग्जाम में क्वेश्चन कैसे अटेंड करें। ये बड़ा अजीब लग रहा है आपको कि क्वेश्चन कैसे अटेंड करें, लेकिन ये क्वेश्चन अटेंड करने का जो मैं आपको कुछ ट्रिक्स बताऊंगा वो मेरे पर्सनल है, ये कोई यूनिवर्सल और कोई सार्वभौमिक नहीं है, आप ऐसा मत समझना या मेरे को ही फॉलो करना है, ऐसा नहीं है। मैं अपने कुछ सलाह दे रहा हूं, यदि आपको अच्छा लगे तो आप उसको फॉलो कर सकते हो, अदरवाइज अपनी आपकी पर्सनल स्ट्रेटेजी हो सकती है। तो मैं कुछ बातों को, मैं हमेशा कॉम्पिटिटिव एग्जाम में हर बच्चे को एक बात बोलता हूं कि आप एग्जाम में जो क्वेश्चन सॉल्व करोगे उसको थ्री स्टेज पर करो। ये थ्री स्टेज का मतलब क्या है, मेरा इसको थ्री स्टेज फार्मूला बोलता हूं मैं, ये मेरा अपना तरीका है। थ्री स्टेज फार्मूला क्या होता है, देखो थ्री स्टेज फार्मूला का मतलब सबसे पहले आपको ये डिसाइड करना है कि मैं आपके नीट के अकॉर्डिंग, यहाँ पर तो मैं Physics के अकॉर्डिंग अपने सब्जेक्ट पर बात कर रहा हूँ, आपको मालूम है, क्योंकि मैं जिस सब्जेक्ट पर मेरी मास्टरी है, जिस सब्जेक्ट का मैं टीचर हूँ उसी पर बात करता हूँ, बाकी पर अननेसेसरी सलाह नहीं देता मैं।
तो मैं अपने सब्जेक्ट पर बात कर रहा हूं, सीधी सी बात, यहाँ पर मेरा संबंध और किसी सब्जेक्ट से नहीं है, ये ध्यान रखना, फिजिक्स से रिलेटेड है। पहला यह है कि जैसे आप फिजिक्स के क्वेश्चन सॉल्व करना शुरू करते हो तो आप क्या करो, क्वेश्चन को एकदम से सबको मत पढ़ो। कि कई लोग क्या करते हैं, पूरा सब क्वेश्चन को लाइन से पढ़ना शुरू कर, उसके बीच में निश्चित रूप से आपको नए नए उटपटांग क्वेश्चन मिलेंगे और आप फर्स्ट इस मतलब फर्स्ट इंप्रेशन में ही आप डिप्रेशन में आ जाते हो, अरे बाप रे ये नहीं बनता, ये नहीं बनता। तो आप सारे क्वेश्चन रीड मत करो, ये अच्छा हैबिट नहीं है। आप क्वेश्चन नंबर फर्स्ट लो, सुनो ध्यान से मेरी बात, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट लो। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपको लगता है कि डायरेक्ट क्वेश्चन है, कॉन्सेप्ट पर बेस्ड क्वेश्चन है, कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, तो आप क्या करो, उसका आंसर आपको यदि हंड्रेड परसेंट पता है तो उसको सॉल्व करो और आगे पढ़ो। मतलब हंड्रेड परसेंट कॉन्फिडेंस वाले क्वेश्चन को पहले स्टेज में या पहले राउंड, स्टेज का मतलब मेरा राउंड से है, पहला राउंड कह देता हूं इसको मैं, ठीक है। तो पहले स्टेज में, फर्स्ट स्टेज में आप क्या करोगे, पहले राउंड में, पहले राउंड में आप उन प्रश्नों को बनाओ जो प्रश्न कंटिन्यूअस आपसे क्या हो जा रहे हैं, बन जा रहे हैं, मतलब जिसमें आपको हंड्रेड परसेंट कॉन्फिडेंस है, ठीक है। अच्छा, ये करते समय आपको दूसरा स्टेज में आपको बता रहा हूं, कभी भी आपको बीच में कोई न्यूमेरिकल मिला, आपको कोई ऐसा न्यूमेरिकल्स मिला, कोई ऐसा कैलकुलेशन मिला जो टाइम टेकन हो, ये आपसे बनेगा बट क्या हो, ये टाइम टेकन हो, तो टाइम टेकन क्वेश्चन को आप पहले राउंड में सॉल्व मत करो, क्योंकि कई बार होता क्या है कि हम किसी न्यूमेरिकल में उलझ गए, अब कैलकुलेशन तो है, अब उसमें टाइम का पता नहीं चलता। मैथमेटिक्स का ऐसी बेसिक नेचर है कि कैलकुलेशन किए जा रहे हैं, किए जा रहे हैं, अब बन जाएगा, अब बन जाएगा, अब बन जाएगा, पता चल रहा है कि पंद्रह बीस मिनट हम उसमें वेस्ट कर दिए क्वेश्चन में, सारा प्लानिंग हमारा खत्म हो गया। आगे के बनने वाले क्वेश्चन, आगे के डायरेक्ट बनने वाले क्वेश्चन को हड़बड़ी में हम गलत कर देते हैं, प्रेशर में आ जाते हैं, टाइम नहीं बचता, और कुल मिला के कई बार तो हम पूरा क्वेश्चन भी नहीं देख पाते। तो टाइम टेकन क्वेश्चन को, टाइम टेकन क्वेश्चन को आप कभी भी सेकंड राउंड में देखो, फर्स्ट राउंड में टाइम मत दो। फर्स्ट राउंड मतलब डायरेक्ट आंसर, थोड़ा सा समय देने पर जिसका आंसर पता चल जाए, जैसा हमने पहले पढ़ा तो क्वेश्चन के देख के पता चल जाता है, ये है। और थर्ड राउंड का जो मैं बात करता हूं, तो थर्ड राउंड में क्या होता है, ये सब सॉल्व करते हुए कई बार हमको डाउट आता है, डाउट आता है, और डाउट में फिफ्टी फिफ्टी परसेंट वाले, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट वाले क्वेश्चन रहते हैं कि ऑप्शन या तो ए होगा या तो सी होगा, ऐसा रहता है। तो माइनस मार्किंग है, आपको पता है, आप कभी भी बिल्कुल रॉन्ग आंसर पर रिस्क मत लो। फिफ्टी फिफ्टी परसेंट वाले क्वेश्चन पर आप कुछ क्वेश्चन पर रिस्क ले सकते हो, लेकिन वहां भी कई बार क्या होता है, अपन क्या बोलते हैं कि जो ट्रायल एंड एरर मेथड अपन समझाते हैं आप लोग को, ट्रायल एंड एरर मेथड का मतलब होता है कि कई बार हमको आंसर पता नहीं रहता, बट चार में से दो ऑप्शन हमको पक्का पता रहता है कि ये गलत है, कि बी और डी तो नहीं हो सकता, तो देखो हम 50% में चले गए। सुनना मेरी बात ध्यान से, राइट आंसर चारों का नहीं पता, चारों ऑप्शन में हमको राइट आंसर नहीं पता, बट रॉन्ग आंसर पता है। तो कभी-कभी सही को पहचानने के लिए गलत क्या है जानना भी बहुत हेल्प करता है। तो मेरे को पता चल गया कि दो ऑप्शन तो नहीं हो सकते भाई, किसी भी हालत में मैं जानता हूं कि ये ऑप्शन तो आ नहीं सकता, तो बचे दो में 50-50% का चांस हो सकता है और ये 50-50% में आप थोड़ा रिस्क ले सकते हो। तो ये तुम्हारे थर्ड स्टेज में या थर्ड राउंड में डाउट वाले क्वेश्चन को करना चाहिए। ओके, तो ये रही मेरी अपनी कुछ सलाह कर सकते हो, सजेशन कर सकते हो, जो भी बातें मैंने की वो एक एक्सपीरियंस टीचर होने के नाते मेरा अपना एक सलाह है। लेकिन ऐसा कोई फिजिक्स का कंटेंट्स आपको नहीं पढ़ा रहा हूं, मैं आपको कोई फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट नहीं पढ़ा रहा हूं कि जो मैं बता रहा हूं वही सत्य है। यहाँ पर जितनी मैंने मैं बताया टोटल एक गेस वर्क है, क्योंकि टू बी वेरी फ्रैंक मेरा हमेशा से नेचर है कि मैं कभी भी स्टूडेंट्स को जो भी बातें करता हूँ वो बहुत ही क्लियर कट बात करता हूँ। डार्क में रखना, घुमा के रखना या फिर मिसगाइड करना, ये मेरे नेचर में ही नहीं है। तो जो भी मैंने कहा आपको वो मेरा अपना एक्सपीरियंस का एक निचोड़ है, लेकिन ये आपके बहुत काम का हो सकता है, क्योंकि आप हमेशा एक चीज ध्यान रखना कि एक्सपीरियंस बहुत मैटर करता है और इसमें से जितनी बातें आपके साथ में रेजोनेंस करती हैं, मतलब आपके विचारों के साथ मिलती है कि नहीं सर मैंने भी ऐसा सोचा था, तब तो उसको 100% ऑथेंटिक, ऑथेंटिक मान लेना चाहिए। मेरे ओपिनियन, मेरी प्लानिंग, मेरी स्ट्रेटेजी यदि आपकी स्ट्रेटेजी को 100% मैच करे, प्रॉपर वहां रेजोनेंस हो जाए, आपने अल्टरनेटिंग करंट में पढ़ा है रेजोनेंस, तो वहां पर तो फिर ट्यूनिंग होना फिक्स है। लेकिन कहीं पर यदि कंट्रोवर्सी है कि नहीं ना सर ऐसा मैं नहीं करता, मेरे लिए यह सही है, तो आप ऐसा कर सकते हो, ठीक है, ओके। तो अच्छे से आप लास्ट मोमेंट में 4-5 दिन, आपको मालूम है कि हमेशा लास्ट का जो मोमेंट होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है हर जगह। ये आपको मालूम है कि लास्ट मोमेंट का जो एफर्ट है हमारा बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो आप सब बहुत अच्छे से क्वेश्चन बनाओ और अच्छा करो। मेरी आप लोगों की के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं हैं कि मेरे सारे स्टूडेंट बहुत अच्छा करें। Okay okay, all the best.